आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hi friends, हम यहाँ क्वेश्चन में बात करते हैं कि match the refining methods column first. Column first में रिफाइनिंग मेथड दिया गया विथ मेटल कॉलम सेकंड, ठीक है। तो कॉलम सेकंड में मेटल दिए गए हैं, तो ये कुछ रिफाइनिंग के मेथड हैं, उनको हमें मैच करना है, ठीक है। ऑप्शन भी आपको दिए गए। तो जो पहला बात करते हैं हम लोग यहाँ पर, वो क्या है, ये आपका लिक्विशन है, ठीक है। तो जो लिक्विशन प्रोसेस होती है उसमें होता क्या है कि in this method a low melting metal like tin, ठीक है, तो यहाँ टिन जैसे मेटल को can be made to flow on a sloping surface, ठीक है, एक स्लोपिंग सरफेस होती है उस पर जो है हम इसको डालते हैं। In this way it is separated from the higher melting impurities, ठीक है, जिनकी इम्प्योरिटीज़ में जो मेल्टिंग पॉइंट uh, जो है जिसका ज़्यादा होता है, जैसे इम्प्योरिटी अगर मिली होगी तो उनसे इसको uh, क्या कर सकते हैं हम रिफाइन कर सकते हैं, ठीक है, तो टिन हो जाएगा। अब हम सेकंड की बात करते हैं जोन रिफाइनिंग, ठीक है। तो जोन रिफाइनिंग जो है वो आपका इस तरीके का मेथड है। इसमें जो है this method is based on the principle that the impurities are more soluble in the melt than in the solid state of the metal, ठीक है। तो इम्प्योरिटीज जो हैं वो आपकी मेल्ट uh, में ज़्यादा सॉल्युबल हैं देन दी uh, आपके uh, जो solid state of a metal जो है वो आपका है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि आपको एक हीटर जो है फिक्स होता है एक एंड पर, ठीक है। तो अगर हम कुछ कुछ जो है इस तरीके का स्ट्रक्चर बनाएँ, ठीक है, तो ये जो है ये आपको यहाँ पर ऊपर जो है ये आपके जो है बेल्ट लगे होते पहिए, तो इनको जो है आगे को इसमें एक रॉड होती है, इसको आगे को किया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है मैं इनको दोनों तरफ से क्लोज कर देता हूँ, ठीक है। तो तो एक एंड में जो है ये आपका हीटर है, तो हीटर हीट किया तो आपकी जो मेटल है उसमें से कुछ आ, आपका प्योर सब्सटेंस होगा, कुछ इम्प्योरिटीज़ होती, तो प्योर सब्सटेंस को आगे करते जाते हैं और जो इम्प्योरिटीज़ है वो पीछे करते जाएँगे। एट दी एंड जब आपका हो जाएगा तो यहाँ लास्ट में जो बहुत सारी इम्प्योरिटीज़ बचेगी और उसको जो है हम काट के बाहर निकाल देंगे। तो ऐसे जो प्रोसेस है जोन रिफाइनिंग, ये ज़्यादातर जो है सेमीकंडक्टर में यूज़ होता है, ठीक है। ऐसी जो प्रोसेस है वो बहुत बार किया जाता है और सेमीकंडक्टर जो है आ, जिनमें जैसे जर्मेनियम हो गया जी ई, ठीक है, और सिलिकॉन हो गया, आपका क्या हो जाएगा, बोरोन हो गया, गैलियम हो गया जी ए, ठीक है। तो ये आपके आते हैं, ठीक। अब अगर हम बात करते हैं थर्ड मोन्स प्रोसेस की, थर्ड दिया मोन्स प्रोसेस, ठीक है।
तो मॉन्स प्रोसेस में अगर हम देखें तो होता क्या है कि in this process nickel is heated in a steam of carbon monoxide forming a volatile complex ठीक है। तो जो निकल है कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ इसको जो है हीट कराया जाता है, ठीक है, टेम्परेचर जो है हाई रखा जाता है, ठीक है, हीट करा दिया N I C O whole four, ठीक है। तो टेम्परेचर जो है लगभग लगभग three thirty to three fifty K, three thirty to three fifty K, ठीक है, इतना रखा जाता है, ठीक है। अब फिर इसके बाद जो है ये N I C O whole four जो है ये क्या है, the carbonyl is subjected to high temperature so that it is decomposed giving the pure metal, ठीक है। ये जो आपका कॉम्प्लेक्स बना इसको और हाई टेम्परेचर पर जो है हम लोग इसको वो करते हैं 450 टू 470, ठीक है, हीट कर दिया और तो ये आपका जो है प्योर जो है ये फॉर्म में आ गया, ठीक है। So this is the pure. तो निकल के लिए हम लोग यहाँ पर अमाउंट्स प्रोसेस जो है यूज करते हैं। अब हम आते हैं फोर्थ वाले के लिए। फोर्थ में जो है वो आपको क्या दिया गया, Van Arkel method, Van Arkel, ठीक है। वैन अर्कल मेथड में होता क्या है कि it is used for the zirconium and titanium. This method is a very useful for refining all oxygen and nitrogen present in the form of impurity, ठीक है। जितनी भी ऑक्सीजन और नाइट्रोजन आपकी मौजूद होगी इम्प्योरिटी के रूप में वो सब हटाई जाती है। तो इसमें किया किया जाता है कि जर्कोनियम जो है इसकी जो है आयोडीन के साथ जो है रिएक्शन कराई जाती है, ठीक है, तो बनता है जेड आर आई फोर, ठीक है। और ये जो है ये आपका बना, तो this metal iodide is decompose on a tungsten metal, ठीक है, tungsten filament electrically heated to about eighteen hundred K the pure metal is sub. इसको क्या जो है हमारा 1800 के पर जो है हीट कर दिया तो जो आपका प्योर मेटल है जर्कोनियम जो है ये आपका मिल जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पर जो है जर्कोनियम के लिए यूज़ हुआ, ठीक है। तो अगर हम देखें कि जो वैन अर्कल मेथड है ये जर्कोनियम के लिए है, ठीक है, और ये जो है मॉन्स प्रोसेस जो है ये निकल के लिए, ये जोन रिफाइनिंग जो है ये आपका गैलियम के लिए। तो अगर हम यहाँ पर मोटा मोटा देखें, ठीक है, तो हमारा जो है लिक्वेशन का जो है फर्स्ट का वो आपका किस से है, ये आपका टिन से है, मतलब आर। सेकंड का जो है ये आपका सेमीकंडक्टर मतलब गैलियम से है, ठीक है। और गैलियम जो है ये आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पर कौन से पोजीशन पर है, तो ये जो है ये एस पर है। थर्ड की बात करें, this is use for the nickel, nickel is Q. और फोर्थ की बात करें ये आपका पी, ठीक है। ऐसा जो आपको मैच देखने को मिलेगा वो आपको ऑप्शन नंबर फोर में मिल जाएगा, ठीक है। So option four is the correct answer, ठीक। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।